Crankshaft position sensor आसान भाषा में समझें। क्या है Crankshaft Position Sensor? कल्पना करें कि आपकी कार का इंजन एक दिल की तरह धड़कता है। इस धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कार में कई sensor लगे होते हैं। इनमें से एक बहुत महत्वपूर्ण sensor है Crankshaft Position Sensor. ये sensor इंजन के एक हिस्से को मापता है जिसे क्रैंकशाफ्ट कहते हैं। क्रैंकशाफ्ट इंजन का वह हिस्सा है जो पिस्टन को ऊपर नीचे करता है और कार को चलाने के लिए ऊर्जा पैदा करता है। ये कैसे काम करता है? चुंबकीय जादू। इस sensor में एक चुंबक होता है। दांतों वाला पहिया। क्रैंकशाफ्ट से जुड़ा एक पहिया होता है जिसमें दांत होते हैं। सिग्नल बनाना। जब ये पहिया घूमता है तो इसके दांत चुंबक के पास से गुजरते हैं। हर बार जब एक दांत चुंबक के पास से गुजरता है तो sensor एक छोटा सा इलेक्ट्रिकल सिग्नल बनाता है। कंप्यूटर को बताना। ये सिग्नल कार के कंप्यूटर को बताते हैं कि इंजन कितनी तेजी से घूम रहा है और पिस्टन कहाँ है। क्यों है ये जरूरी? सही समय पर स्पार्क। कार का कंप्यूटर इस जानकारी का उपयोग ये तय करने के लिए करता है कि स्पार्क प्लग को कब स्पार्क करना चाहिए। ईंधन का सही इस्तेमाल। ये कंप्यूटर को यह भी बताता है कि इंजन में कितना ईंधन डालना चाहिए। चिकनी चलती कार। इस तरह Crankshaft Position Sensor सुनिश्चित करता है कि आपकी कार हमेशा चिकनी तरह से चले। जब ये खराब हो जाए तो क्या होता है? कार का स्टार्ट न होना। अगर ये sensor खराब हो जाए तो आपकी कार स्टार्ट नहीं होगी या फिर बहुत मुश्किल से स्टार्ट होगी। इंजन का ठीक से काम न करना। कार चलते समय इंजन ठीक से काम नहीं करेगा और हो सकता है कि कार रुक रुक कर चले। सरल शब्दों में, Crankshaft Position Sensor कार के इंजन के लिए एक तरह का टाइम कीपर है। यह इंजन को बताता है कि क्या करना है और कब करना है। अंग्रेजी में, The crankshaft position sensor is like a timing device for your car's engine. It tells the engine what to do and when to do it. अगर आपको और कोई सवाल हो तो पूछ सकते हैं। Would you like to know more about other car parts or how a car engine works?